देखिए ये के माइनस वन एथ इंस्टेंट है, ठीक पे, इस पे कार की एस्टिमेटेड पोजीशन दी हुई है। हमें अगले इंस्टेंट पर क्या होगा, के एथ इंस्टेंट पर कार की पोजीशन क्या होगी, ये एस्टिमेट करना है। तो हमने एज्यूम कर लिया के एथ इंस्टेंट पर इसकी पोजीशन एक्स के माइनस, ठीक है। होता क्या है देखिए, अगर के एथ इंस्टेंट की बात कर रहे हो तो जस्ट के एथ के पहले जो भी हम एज्यूम करेंगे उसको रिप्रेजेंट करेंगे एक्स के माइनस से, और इसके बाद जो भी वैल्यू रहेगी पोजीशन की वो रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग एक्स के प्लस से। यहाँ कैप रहेगा क्योंकि हम एस्टिमेट कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ये पहले से एस्टिमेटेड पोजीशन है, तो ये फाइनल आउटपुट हमारे पास है। ये हमें निकालना है कि क्या होगा। हमने एक गेस कर लिया, ये प्रायर गेस है, इसको कहते हैं प्रायर, मतलब कार की पोजीशन ये है। अब कार को हमने क्या किया, कैसे आगे बढ़ेगी, कुछ इनपुट दिया गया। इनपुट क्या है, गाड़ी को आप आगे कैसे बढ़ाओगे, एक्सीलेटर दबा दिए, एक्सीलरेशन, एक्सीलरेशन, ठीक है। कार की पोजीशन यहाँ है, ठीक है, हमने एक्सीलरेट किया, कार यहाँ पहुँच गई। तो ये हमने, हमें एग्जैक्ट नहीं पता है कि कहाँ होगा, ठीक है, तो हमने एक गेस कर लिया कि एक्स के कैप माइनस इस पोजीशन पर होगा, इसको कहते हैं प्रायर गेस, ठीक है। तो इसका कुछ प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन होगा, इसको हमने इस तरह से बना लिया इस पोजीशन का, क्योंकि रैंडम है ना, रैंडम नेचर को हम प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन से रिप्रेजेंट करते हैं। अब आगे जो कार में सेंसर लगा हुआ है वो बता रहा है कि कार की पोजीशन ये है वाई के, ठीक है, मतलब केथ टाइम पर जो सेंसर है ये वाई के दे रहा है, ठीक है, ये वाई के हो गया, ये हो गया। जो कार में सेंसर लगा हुआ है, जीपीएस लगा हुआ, उसने एक पोजीशन बताई और आपने जो मैथमेटिकल इक्वेशन बनाया था, मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन जो है आपका, उसके थ्रू जो आपने गेस किया वो ये है, ठीक है। जैसे कैसे ये गेस होगा, मान लीजिए एक कार है आपका, ठीक है, आपको आपके व्हील का सरकमफेरेंस आपको पता है, ठीक है, कार के टायर का सरकमफेरेंस पता है, तो अब आपको नंबर ऑफ रोटेशन रिवोल्यूशन into delta T, तो ये डिस्टेंस आ जाएगा कितना ट्रेवल किया। यहाँ से ये ये डिस्टेंस हम निकाल सकते हैं इससे। ये दूरी अगर कार की ये सरकमफ्रेंस पता है तो कितने रिवोल्यूशन लिया और इनटू टाइम से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये प्रायर गेस आ जाएगा। बट ये एग्जैक्ट नहीं होगा क्योंकि बाकी हैंडल किधर जा रहा है और भी चीज़ और भी पैरामीटर होंगे, बस एक प्रायर गेस हुआ, इसके लमसम कहीं ना कहीं होगा। अगर ये चीज़ पता है तो ऐसा नहीं कोई ज़रूरी है कुछ, मतलब इस तरह से मैथमेटिकल हमने गेस किया कि यहाँ होगा। इसके साथ साथ कार में जो सेंसर लगा हुआ है वो बताया कि कार की पोजीशन ये है वाई के। अब इन दोनों की हेल्प से, मतलब पोजीशन की प्रायर गेस और जीपीएस का आउटपुट, ये हुआ आउटपुट फ्रॉम जीपीएस सेंसर, ठीक है। इन दोनों की मदद से हम फाइनल निकालेंगे कि अब हमारा पोजीशन क्या होगा, तो ये फाइनल वैल्यू आएगी। तो इन दोनों, अब देखिए इसको हम कन्वर्ट करेंगे c इंटू एक्स के ये एस्टिमेट और इसकी मदद से वाई के की मदद से ये हमारा आया पोजीशन, इसके बीच में कहीं ना कहीं हमने एज्यूम कर लिया। तो इस इसमें क्या इंक्लूड किया गया है, वाई के की वैल्यू को ध्यान में रखा गया है कि सेंसर क्या दे रहा है और ये आपका प्रिडिक्शन क्या है, ठीक है। तो यहाँ आ गया एक्स के प्लस, ये आपका ये जो वैल्यू हुई ये हो गया अपडेटेड एस्टिमेट, अपडेटेड पोजीशन या अपडेटेड एस्टिमेट। तो इस तरह से रिकर्सिवली ये चलता रहेगा। मतलब आपने गेस किया, ये वैल्यू गेस हुई, आपको सेंसर से एक आउटपुट मिल रहा है, ये इन दोनों की मदद से इनको फ्यूज करोगे एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन से, और ये फाइनल आपको मिलेगा ये वाला कर्व, ये वाला जो कर्व मिल रहा है ये आपका अपडेटेड एस्टिमेट ऑफ पोजीशन, ठीक है। इस तरह से हम लोग इस टेक्निक की मदद से हम लोग पोजीशन को अपडेट करते हैं। अब मैट्रिक्स के फॉर्म में देखा जाए कि क्या हो रहा है। देखिए ये आपने गेस किया था, ठीक है, ध्यान दीजिए इस फिगर में ये वाली आपकी गेस वाली वैल्यू थी, ठीक है, और ये अपडेटेड वैल्यू थी, प्रायर गेस, ये अपडेटेड पोजीशन, ठीक है। तो इसको मैथमेटिकली कैसे रिप्रेजेंट किया गया, ये प्रायर वैल्यू हो गई पोजीशन की, के के एक वेरिएबल है, इससे मल्टीप्लाई करोगे, और ये ये इनोवेशन है, इनोवेशन टर्म, मतलब y k minus c into x k cap minus, देखिए ये दिस माइनस दिस, ठीक है, इससे जो एरर आया उसमें हम के से मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इसके साथ प्रायर गेस में ऐड कर देंगे तो ये अपडेटेड आ गया, समझ गए। ध्यान दीजिए, इस यही सबसे मेन इक्वेशन है। ये हमने गेस किया, एज्यूम किया कि क्या होगा, ये हमें फाइंड आउट करना है कि के की कौन सी वैल्यू के लिए हमें पोजीशन सबसे बेस्ट मिलेगा। ये हमें सेंसर से मिल रहा है, ये सेंसर आउटपुट है, सी एक मैट्रिक्स है, तो अभी तो चूंकि हम सब वेरिएबल ही लेके चल रहे हैं तो सी के लिखेंगे यहाँ, सॉरी, ठीक है, तो ये और ये प्रीवियस वैल्यू, ठीक है, तो ये आपका अपडेटेड आ गया। ओके, एक चीज़ और ध्यान दीजिए जो बताए थे, अगर केथ पोजीशन की बात कर रहे हो तो एक्स के कैप माइनस ये जो वैल्यू है ये है कि जब वाई के अभी अवेलेबल नहीं है, मतलब इसमें इसके कैलकुलेशन में वाई के की वैल्यू को कंसीडर नहीं किया गया क्योंकि वाई के प्रेजेंट नहीं है, बट केथ इंस्टेंट पे वाई के मिल गया, तो एक्स के कैप प्लस जो है it includes the value of measurement, मतलब ये जो वेरिएबल है, ये जो एस्टिमेट है, ये इनकॉर्पोरेट कर रहा है वाई के क्यों, ये वाई के इसमें इसमें वाई के का कोई रोल नहीं है, मतलब मेजरमेंट आउटपुट का इस वेरिएबल में कोई रोल नहीं है, इसमें रोल है। ओके, प्रायर और अपडेट का समझ में आ गया। इसको कहते हैं ए प्रायोरी ESTIMATION, इसको ए पोस्टीरियोराई ESTIMATION. चलिए, तो इस तरह से ये चीज हमें मिल गई।
अगेन इसको और सिंप्लीफाई किया जाए, वाई के इसको हमने वाई के कैप लिख दिया, ठीक है, इस पूरे वेरिएबल को। देखिए जो नीचे लोअर जो सफिक्स है वो टाइम बता रहा है, ठीक है, जो सारे स्मॉल के हैं, ये जो है स्मॉल के है ये टाइम बता रहे हैं, ये सब टाइम बता रहे हैं। और ये जो ये ये वेरिएबल है ये कैपिटल, ये गेन है, और इसके साथ जो नीचे छोटा लिखा वो टाइम बता रहा है कि kth instant, discrete time instant, ये वेरिएबल बता रहा है, सॉरी ये नीचे वाले जो लोअर सफिक्स हैं दिस दिस, ये डिस्क्रीट टाइम इंस्टेंट बता रहे हैं ये। आगे आइए, तो आपका अब हमें क्या करना है कि के ऐसे अगर मैनुअल देखो तो के की वैल्यू आप पुट करते रहो, पुट करते रहो, पुट करते रहो और चेक करते रहो कि किस पे हमारा बेस्ट मिल रहा है, ओके। बट ये मैनुअली पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो क्या टेक्निक हम लोग लगाएंगे के की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए? तो के की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम लोग मीन स्क्वायर एरर टर्म निकालेंगे, ठीक है। मीन स्क्वायर एरर मतलब E one square summation of E one square plus E two square plus E three square. तो इसके पहले हम लोग और देख लेते हैं, ये मॉडल देख लेते हैं, ठीक है। उसी एक्सप्रेशन को का ही एक फॉर्म है ये मॉडल। देखिए ये रियल प्लांट है जिसमें इनपुट दिया गया और ये आपका मॉडल है। रियल प्लांट में NOISE ऐड हो रहा है, देखिए डब्ल्यू के आपका NOISE हो गया और ये वी के भी NOISE है, ये आउटपुट मेजरमेंट आउटपुट वाई के है, ये नोन है, जैसे आपका जो जीपीएस से मिल रहा था, ठीक है। यहाँ से ये आया मॉडल के थ्रू, जैसे आपने मॉडल से क्या आपने एस्टिमेट किया था, आपने एक्स के एक बार पहले माइनस किया था, यही तो, फिर उसको सी से मल्टीप्लाई किए थे, तो ये हो गया था सी एक्स के कैप माइनस, इन दोनों का डिफरेंस लोगे तो यहाँ जो गेन है वो के है, के की क्या वैल्यू रखी जाए कि फिर इसको अपडेट करोगे, ठीक है। तो सेम अगर इसको देखो सही से तो ये चीज़ यही बन रही है, k into Y K minus Y K cap, K से मल्टीप्लाई हुआ और इनिशियल गेस में जोड़ दिया गया, तो यहाँ आपका फाइनल आ गया। ये डिफरेंस के से मल्टीप्लाई हुआ और इनिशियल जो गेस है इसमें ऐड कर दोगे, समझ गए? तो इस पूरे डिजाइन को KALMAN FILTER बोला जाता है, ठीक है। जहां डब्ल्यू के जो है स्टेट में NOISE है, मतलब ये NOISE स्टेट को अफेक्ट कर रहा है, और वी के जो है MEASUREMENT NOISE है जो वाई के को अफेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये दोनों वाइट NOISE हैं, ठीक है। अगेन इसका जो है कोवेरियंस दिया रहता है, क्यू के, क्यू के होता है ESTIMATION ऑफ, जैसे जो भी रैंडम वेरिएबल होते हैं उसका जो एवरेज वैल्यू निकाला जाता है वो ESTIMATION करके निकाला जाता है, ठीक है। क्योंकि हमारे पास नंबर ऑफ डेटा बहुत ज़्यादा होता है तो इसको ESTIMATION की टेक्निक से निकालते हैं, ठीक है। यहाँ क्या आ गया, W K into W K transpose, इसको कहते हैं covariance, noise covariance, sorry process noise covariance. सब मैट्रिक्स है तो मैट्रिक्स वर्ड ऐड करो ना करो, अंडरस्टूड है, ठीक है। ऐसे यहाँ इसका जो कोवेरियंस आएगा वो आएगा R K, that will be estimation of V K into V K transpose, ठीक है। तो ये PROCESS NOISE था तो PROCESS NOISE COVARIANCE, ये MEASUREMENT NOISE था तो MEASUREMENT NOISE COVARIANCE MATRIX, ठीक है। ये हो गया MEASUREMENT NOISE COVARIANCE MATRIX, ठीक है, ओके। तो ये वैल्यू आपको गिवन होगा, क्यू के और आर के प्लांट का गिवन होगा। तो ये इतना जो पोर्शन है, ऊपर वाला पोर्शन है ये पूरा, ये आपका रियल प्लांट का मॉडल है जिसमें आप NOISE और ये आपको दिखेगा कि इसमें ऐड हो रहे हैं। इसके नीचे ये वाला जो मॉडल है जिसको हमने डिजाइन किया है स्टेट को एस्टिमेट करने के लिए, ओके, तो अब सारी चीज़ें यहाँ देखिए कैसे सेट हो रही हैं। इस पूरे इक्वेशन एकदम इस प्लांट में सेट हो रहा है। ये जनरल लिखा गया है यूके, इक्वेशन आपको इस फॉर्म में रहेगा कि देखिए x k plus one cap depend होगा prior guess plus innovation into Kalman gain. के जो है ये आपका कालमन गेन है। सफिक्स समझिए, अभी तो हम लोग हर जगह सफिक्स को लिखना है। इतनी बात समझ में आई, ये चीज़ समझ में आ गई? ओके, तो यहाँ से हमें अपडेटेड वैल्यू ऑफ स्टेट मिल गया। अब हम क्या करेंगे, एरर निकालेंगे। एरर की वैल्यू होगी, देखिए दो एरर आएगा, ई के माइनस और ई के प्लस। ई के माइनस होगा, एक्स जो है स्टेट है जिसको हमें एस्टिमेट करना है, एक्स वेरिएबल जो है स्टेट है, तो एक्स माइनस अभी प्रायर एरर क्या है, तो प्रायर एरर के लिए एक्स के कैप माइनस, ऐसे updated, updated error E K plus में आ जाएगा एक्स के माइनस एक्स के कैप प्लस। तो ये जो है अपडेटेड एस्टिमेट है, ये प्रायर एस्टिमेट है, और ये जो है वो पैरामीटर वेक्टर है जिसका हम ESTIMATION कर रहे हैं। ये वो वेरिएबल है जिसकी वैल्यू को हम लोग ट्रू वैल्यू को फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, मतलब जिसको एस्टिमेट कर रहे हैं वो पैरामीटर वेक्टर है। तो ये वाली चीज़ तो आपको क्लियर ही है कि अगर केथ टाइम की बात किया जाए, पहले ही हमने बता दिया था, अगर केथ टाइम की बात करो तो केथ टाइम के जस्ट पहले हो जाएगा जो स्टेट की वैल्यू होगी एस्टिमेट की, वो जो गेस वाली है वो होगी एक्स के कैप माइनस और उस टाइम के बाद एक्स के कैप प्लस, और जस्ट के पे जो आउटपुट हमें मिलता है वो कहा जाता है वाई के, ये सेंसर आउटपुट या जीपीएस आउटपुट है। तो इस तरह से दो एरर मिल गए हमें, ई के माइनस ई के प्लस, ये प्रायर, ये बिफोर टाइम के, जस्ट आफ्टर द टाइम के।
ओके, अब एरर इसी हिसाब से आ जाएगा पी के माइनस, तो ये हो गया ERROR COVARIANCE MATRIX, P के कहा जाएगा ERROR COVARIANCE MATRIX. तो ये हो गया that will be equal to ESTIMATION of E K into E K minus transpose. ऐसे पी के प्लस ये अपडेटेड ERROR COVARIANCE MATRIX, ये हो गया estimate of E K plus into E K plus transpose. देखिए कहने का मतलब यह है कि जो प्रायर वाला एरर है उसके हिसाब से पी के माइनस मिलेगा, जो बाद वाला एरर है उसके हिसाब से पी के प्लस मिलेगा। ई जो लगा दिया गया इसका मतलब हो गया एक्सपेक्टेशन, मतलब एवरेज वैल्यू। तो अगर देखो इनको मल्टीप्लाई करो, देखो ई के ढेर सारी वैल्यू होंगी, ठीक है, ई वन के एथ इंस्टेंट पे E one, E two, E three, E four, उसको उसके ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करोगे तो पूरा एक एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स बनेगी। तो इसमें जो, जो हमारा पी के जो टर्म होगा जिसको हमें मिनिमाइज करना है वो डायगोनल वाले एलिमेंट रहेंगे, मतलब ई वन स्क्वायर, चूंकि हमें मीन स्क्वायर एरर मिनिमाइज करना है तो हमें ये जो टर्म मिलेंगे तो पी के मैट्रिक्स के केवल डायगोनल वाले ही एलिमेंट होंगे। तो मीन स्क्वायर एरर ये होता है E one square, E two square, E three square plus E four plus E N square by N. तो ये समझने के लिए है। तो अब हमें ये जो है मीन स्क्वायर एरर इसको मिनिमाइज करना है, इसको कहते हैं एम एस ई। मतलब ये जो मैट्रिक्स बन के आएंगी इसमें जो डायगोनल के टर्म होंगे ये E one square, E two square, इसको अगर सम करोगे तो इस, इस वैल्यू को हमें मिनिमाइज करना है। तो हमारे पास ये स्टेट का अपडेटेड फॉर्म ये है, ठीक है। हमें के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, के की कौन सी वैल्यू रखी जाए ताकि हमारा जो है मीन स्क्वायर एरर, ठीक है, वो मिनिमम हो, ठीक है। तो हम के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है ना, तो डेल बाई डेल के किसको डिफ्रेंशिएट करना है, जो ERROR COVARIANCE MATRIX है पी के। तो ट्रेस क्यों लिखा गया, क्योंकि पी के जो है एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स होगी, ट्रेस लेने से केवल हमें चूंकि डायगोनल के एलिमेंट ही चाहिए, ये, ये जो वैल्यूज हैं वो डायगोनल हैं, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ एरर के स्क्वायर को मिनिमाइज कर रहे हैं, तो वो E one square plus E two square, तो वो केवल डायगोनल एलिमेंट है, इसलिए ट्रेस ले लिया गया। ट्रेस मतलब मैट्रिक्स के केवल डायगोनल एलिमेंट। तो उसको डिफ्रेंशिएट करोगे, के के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किए, उसको जीरो किए, तो यहाँ से हमें के की वैल्यू मिलेगी, यहाँ से हम फाइंड आउट कर लेंगे के की वैल्यू, ठीक है, के की वैल्यू मिल गई। अगेन अब जो हमारा पी के का अपडेटेड एक्सप्रेशन है उसमें हम के के की वैल्यू रख देंगे। तो अब इस सेम चीज को कई बार रिपीट करेंगे, ये प्रोसेस इटरेटिव वे में चलता रहेगा, so many times, number of iterations चलता रहेगा। ये कहो अभी के टाइम इंस्टेंट पे है, फिर अगले टाइम इंस्टेंट पे, फिर अगले टाइम इंस्टेंट पे, अगले टाइम इंस्टेंट पे, अगले टाइम इंस्टेंट पे, तो ऐसे चलता रहेगा। या अगर इसको प्लॉट करोगे नंबर ऑफ इटरेशंस या टाइम इंस्टेंट के रिस्पेक्ट में, तो आपको पी के प्लस की वैल्यू घटती हुई मिलेगी, एक टाइम में बहुत कम हो जाएगा। तो यहाँ आपका ERROR COVARIANCE MATRIX का जो डायगोनल एलिमेंट है, वो जो एरर को रिप्रेजेंट कर रहा है, एरर स्क्वायर को, वो उसकी वैल्यू वेरी लो हो जाएगा। और इस तरह से इस जगह हम जो है के की वैल्यू हमें स्टेट की जो हमें वैल्यू मिलेगी वो आपकी ट्रू वैल्यू ऑफ स्टेट होगा। अब स्टेट को अगर पोजीशन के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो ये आपकी पोजीशन की ट्रू वैल्यू हमें यहाँ मिल जाएगी इस मेथोडोलॉजी से। तो एक तरह से चीज़ें क्लियर हो गई होंगी आप लोग को। तो कहने का मतलब ये रियल प्लांट है। अगर हम पोजीशन यहाँ मेजर कर रहे हैं, शॉर्ट में अगर देख लीजिए ये नोन है, ठीक है, जो हमें जीपीएस से मिल रहा है। अगर पोजीशन की बात करें, कोई कार चल रही है, ये रियल प्लांट हम कार ले ले रहे हैं, ठीक है, तो हमें यहाँ पोजीशन मिला जीपीएस से, बट अगर वो कार टनल में जाती है तो इसमें होगा एरर। ये समझ लो ये NOISE है, टनल में जाते ही उसमें NOISE ऐड हो गया, या कहीं ऐसे जर्क है रास्ते में तो ये सब NOISE हो गए, ठीक है, जो इसके वैल्यू को अफेक्ट करेंगे, तो ये हमें रीडिंग रॉन्ग मिलेगा, ठीक है। तो इसको सही कैसे करोगे, ये कालमन गेन की मदद से हम एस्टीमेट करते रहेंगे, इसको एस्टीमेट करते रहेंगे, स्टेट को एस्टीमेट करते रहेंगे, फिर लास्ट में हमें द बेस्ट वैल्यू मिलेगा यहाँ से, तो वो हमारा जो होगा वो ट्रू पोजीशन ऑफ ट्रू वैल्यू ऑफ आप, आपकी जो पोजीशन है उसकी ट्रू वैल्यू मिलेगी, या true value of state estimate. तो इस तरह से KALMAN FILTER की मदद से हम लोग ESTIMATION करते हैं, उसकी वैल्यू को, ट्रू वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं। देखिए प्लांट में बहुत से डायनेमिक्स होते हैं, जो स्टेट होते हैं वो उस प्लांट के इंटरनल डायनेमिक्स को रिप्रेजेंट करते हैं। बहुत सी चीज़ें को हम डायरेक्टली नहीं मेजर कर सकते हैं, तो कालमन जो फिल्टर लिखा हुआ है इसकी टेक्निक से हम इस आउटपुट की हेल्प से बहुत और जो हिडन पैरामीटर हैं, हिडन, सारे हिडन अननोन को हम लोग मेजर कर सकते हैं। हिडन अननोन मतलब जितने भी आपके एक्स हैं, ये स्टेट को, स्टेट को रिप्रेजेंट करता है, स्टेट वेरिएबल। जितने ही भी आपके अननोन स्टेट वेरिएबल हैं ये नोन होता है, ये आपका नोन होता है, इनपुट नोन रहेगा। इन दोनों की मदद से, यूके और वाईके की मदद से हम लोग स्टेट को मेजर कर सकते हैं, ठीक है, स्टेट को ऑब्जर्व कर सकते हैं, स्टेट को एस्टिमेट कर सकते हैं। यही KALMAN FILTER के फायदे हैं। ये ऊपर से रिकर्सिव हो रहा है, इसमें देखिए NOISE का इफेक्ट आने से आ, मतलब ये जो है टैकल कर रहा है अगर प्रोसेस में NOISE है उसको भी, ठीक है। अगर ये, अगर ये चीज़ नहीं होती तो ये पूरा सिस्टम बन जाता लुएनबर्गर ऑब्जर्वर, ठीक है। ये NOISE आने से NOISE की टैकलिंग है इस फिल्टर में, तो ये कालमन ने डेवलप किया था, इसलिए KALMAN FILTER कहा जाता है। आगे की क्लास में हम लोग कंप्लीट डेरिवेशन देखेंगे तो चीज़ें और पिक्चर क्लियर होगा, ठीक है। Thank you.